हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में एसएससी जीडी के लिए। बहुत सारे मैसेज आ रहे थे या बहुत सारे मनों में लोगों के डाउट बने हुए हैं कि physical Admit Card kab aayega, physical सेंटर वही रहेगा कि बदल जाएगा, physical 1 मई से कितने तारीख तक physical होगा। मतलब पहले जो physical का डेट आया था 24 तारीख से 8 मई था, तो अब 1 तारीख से कितने मई तक होगा, मैं सारा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दूंगा। मैं लास्ट में ये भी बताऊंगा कि आपका physical डेट किस तारीख को पड़ेगा, ठीक है। जो मैं ये बताऊंगा कि physical डेट किस तारीख को पड़ेगा, ये मेरा एक्सपेक्टेशन है और मैं कैसे ये निकाला हूँ वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो पहले सबसे ज़रूरी बात होती है कि physical admit card kab aayega, मैं ये आपको बता देता हूँ, ठीक है। आपने ये नोटिस देख लिया होगा कि आपका physical 1 मई से होने वाला है, कब तक होगा इसकी कोई जानकारी नहीं है। 24 को होना था जो अब 1 मई को होगा, ठीक है। तो ये नोटिस आपने पढ़ लिया होगा, ठीक है। दूसरी और बड़ी बात कि physical आखिर दूसरी और बड़ी बात कि physical आखिर क्यों पोस्टपोन्ड हुआ, तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ था जो physical अनऑफिशियली नोटिस आया था उसमें कि बायोमेट्रिक डाटा नहीं मिला था कुछ कैंडिडेट का, इसीलिए physical को बढ़ा दिया गया है, ठीक है। physical को 1 तारीख तक कर दिया गया है, इसीलिए physical डेट आपका बढ़ गया था, ठीक है। और मेन नोटिस में क्या लिखा था कि ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेशन रीजन, उसमें रीजन नहीं बताया गया था। ये अनऑफिशियली नोटिस है जो सेंटर को भेजा जाता था। इसमें साफ-साफ यहाँ पे लिखा हुआ है 2 नंबर में कि biometric data shortlisted candidate receive नहीं हुआ था एसएससी के द्वारा, जो रिसीव हुआ इसलिए physical को 1 से कर दिया गया, ठीक है। अब हम देखते हैं कि Admit Card kab aayega, ठीक है। देखिए पहले 24 अप्रैल से physical था, 24 अप्रैल से 8 मई तक physical था। Admit card kab aaya था, तो एडमिट कार्ड आपका आया था 19 अप्रैल को 12 बजे तक आपका एडमिट कार्ड आ चुका था, ठीक है। 24 तारीख से 5 दिन पहले 19 अप्रैल को 12 बजे आपका एडमिट कार्ड जारी हो चुका था, ठीक है। उसी के अनुसार अगर हम देखें तो अब physical 1 मई को है। physical अगर 1 मई को है तो उसी के अनुसार सीधा अगर हम देखें, उसी से हम कंक्लूजन निकालते हैं तो 1 मई से physical है तो एडमिट कार्ड आपका 26 अप्रैल को 12 बजे तक आ सकता है, ठीक है। पिछले अनुसार ये 100% है कि 26 अप्रैल को तो आ जाएगा 100% और 25 को भी आ सकता है। ये एक्सपेक्ट हम लोग कर सकते हैं क्योंकि एडमिट कार्ड बन चुका है, सिर्फ डेट को ही चेंज करना है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। वैसे 26 अप्रैल को 12 बजे तक एडमिट कार्ड आ जाएगा। मैं ये प्रीवियस के अनुसार बता रहा हूँ, 24 को था तो 19 को आया था 12 बजे तक, तो 1 मई को है तो 26 अप्रैल को 12 बजे तक 100% आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं सेंटर वही रहेगा कि बदलेगा, इस पे थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए आपका physical सेंटर वही रहेगा। क्यों वही रहेगा? क्योंकि मैंने आपको नोटिस दिखाया अनऑफिशियली जो 24 तारीख को आया था, उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि बायोमेट्रिक डाटा प्राप्त नहीं होने की वजह से आपका physical 24 से अब 1 तारीख को पोस्टपोन कर दिया गया है, ठीक है। और मेन जो physical notice वेबसाइट पे आया है उसमें भी साफ-साफ लिखा हुआ है कि ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेशन रीजन के चलते आपका physical पोस्टपोन्ड किया गया। इसे साफ-साफ जारी होता है आपको कि बायोमेट्रिक डाटा नहीं मिला था तो physical तो ले नहीं सकते हैं। अगर बायोमेट्रिक ही अच्छे से नहीं हो तो धांधली का बहुत ज़्यादा चांस बन जाएगा। बायोमेट्रिक नहीं लेगा तो कोई किसी की जगह physical दे सकता है, इसीलिए इसको पोस्टपोन्ड किया गया था। और बार बार तो सेंटर को भेजेगा नहीं बच्चों का लिस्ट, एक बार भेज चुका है और बार बार उसी को थोड़े ना भेजेगा अलग सेंटर पे। एक बार भेज चुका है, Admit Card जारी भी कर दिया था, उसके बाद आपका पोस्टपोन्ड हुआ है। हाँ, अगर Admit Card जारी नहीं किए हुए होता और पोस्टपोन करता तब चांस बन सकता था कि physical सेंटर कहीं और चला जाए, लेकिन अभी कंफर्म हो चुका है physical सेंटर आपका वही रहेगा, कोई उसमें चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब मैं अपना संभावना से आपको बताऊंगा कि आपका physical किस डेट को पड़ेगा, ठीक है। और मैं कैसे बताऊंगा आप लोग देखिएगा, अगर सही लगे तो आप लोग बताइएगा, अगर गलत लगे तो आप भी बताइएगा। एड-, Admit Card kab aayega, physical सेंटर वही रहेगा, मैं मेन बात बता दिया। और physical आपका किस डेट को पड़ेगा मैं इस बात को बताऊंगा, ठीक है, एक नोटिस के अनुसार ही मैं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ उस चीज़ को, आप देखिएगा, अगर सही लगे तो बताइएगा और नहीं सही लगे तो भी बताइएगा, ठीक है। देखिए अच्छे समझिए, ये एक नोटिस था जिसमें साफ साफ था कि 24 से 8 तक रनिंग होगा आपका, physical होगा, मतलब इसमें 16 दिन का, 16 दिन में physical कराने की बात की गई थी, ठीक है। अगर आप नीचे आते हैं, मैं इसको लेके चलता हूँ, बिहार का किशनगंज के सेंटर का लेके चलता हूँ, सबका यही हाल है, ठीक है। किशनगंज का सेंटर जो बिहार का है उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि 24 से 8 मई तक आपका रनिंग होगा, वर्किंग डे 12 था, माने 12 दिन में आपका वर्किंग डे में आपका physical होगा। इसी तरह किसी किसी का 2 ही तारीख तक था तो 8 वर्किंग डे था, किसी किसी का 27 अप्रैल तक था तो 4 वर्किंग डे था, किसी का छः अप्रैल छः मई तक था तो 11 वर्किंग डे था। इसी के अनुसार मैंने कैलेंडर देखा और वहाँ पे 12 वर्किंग डे देखा, किस वर्किंग 16 दिन, दिन में कौन सा वर्किंग डे को छोड़ा है और कौन सा वर्किंग डे को लिया है, उन अनुसार मैंने एक डाटा तैयार किया है, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे देखिए मैंने निकाला 24 अप्रैल, 25 अप्रैल, मैंने टोटल 8 मई तक यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब मैं वर्किंग डे छाटना अगर मैंने शुरू किया तो मैंने देखा कि जो 30 अप्रैल था उस दिन संडे थी, ठीक है, मैंने एक वर्किंग डे छाटा। फिर मैंने देखा 5 मई को बुद्ध पूर्णिमा था, ठीक है, फिर 7 मई को संडे था, ठीक है।
टोटल अगर आप देखते हैं तो 24 तारीख से 8 मई तक 15 दिन आता है। 15 दिन में से संडे निकल गया 7, 5 निकल गया बुद्ध पूर्णिमा और 30 निकल गया संडे, यानी 15 में से 3 निकल गया तो 12 दिन। 12 वर्किंग डे वहाँ लिखा था कि 12 वर्किंग डे में होगा, तो 3 वर्किंग डे को मैंने अन वर्किंग डे को निकाल दिया, संडे को और बुद्ध पूर्णिमा को छुट्टी था तो physical नहीं हुआ था। उसी के अनुसार मैंने एक डाटा को तैयार किया है कि आपका physical किस डेट को होगा, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए उसी के अनुसार मैं बता रहा हूँ, गलत सही हो आप मुझे बताइएगा, ठीक है। और 24 तारीख को 1 तारीख से physical शुरू है, तो मैंने, मैं बोल रहा हूँ कि जो 24 का जिनका physical था 1 मई को होगा, ठीक है। जिनका 25 अप्रैल को physical था उनका 2 मई को होगा। 26 अप्रैल वालों लड़कों को 3 मई को physical होगा, 27 वालों को 4 मई को होगा और 28 वालों को 5 को नहीं 6 को होगा। 5 को क्यों नहीं होगा? क्योंकि 5 को बुद्ध पूर्णिमा है, ठीक है, इसलिए 28 को जिसका भी physical था उसका 6 मई को होगा, ठीक है। 29 को जिसका physical था उसका 7 को नहीं होगा क्योंकि 7 को संडे है, 8 मई को होगा, ठीक है। आपका 29 वालों को physical 8 मई को होगा, ठीक है। 30 तारीख में कोई physical नहीं था तो इसको हम हटा देते हैं। 30 को तो संडे था, छुट्टी था, तो इसको 30 का कोई का Admit Card भी नहीं आया होगा क्योंकि संडे को छुट्टी था। अब आता है 1 मई को जिसका physical था उसका physical 10 मई को होगा। आप बोलेंगे 9 मई को क्यों नहीं होगा? तो 9 मई को रविंद्रनाथ टैगोर का जयंती है और उस दिन छुट्टी है, तो 9 मई को नहीं होगा। 1 मई वाले को physical 10 मई को होगा, ठीक है। जिसका 2 मई को physical था उसको 11 मई को होगा, जिसका 3 मई को physical था 12 मई को होगा, 4 मई वालों को 13 मई को होगा, 5 तारीख को तो छुट्टी ही था, 6 तारीख वालों को 15 मई को होगा। 14 को क्यों नहीं होगा? क्योंकि 14 मई को संडे है, ठीक है। और 7 मई वालों को तो संडे ही था, 8 मई का जिसका भी physical था 16 मई का होगा, ठीक है। 8 मई वालों को 16 मई का physical होगा। ये हम एक्सपेक्टेड बनाए हैं और यही होगा ही 100%, क्योंकि गलत होने का बात ही नहीं है। वर्किंग डे को मैंने हटा लिखा है, अनवर्किंग डे को हटा दिया है, सरकारी छुट्टी को भी हटा दिया है, तो ऑफकोर्स इसी में physical होगा। और मैं अपने खुद का मन से नहीं बोल रहा हूँ, खुद का नोटिस जो है उसी में लिखा हुआ है 12 वर्किंग डे में physical कराएगा और Admit Card जारी हो चुका है, मतलब डाटा भेज दिया जा चुका है, तो सेंटर भी सेम ही रहने वाला है। और इसमें तो ज़्यादा कोई दिक्कत है नहीं, बस डेट चेंज करके देना है। तो थोड़े ना डेट जो पीडीएफ एक बार निकल जाता है लगभग डेट को ही चेंज करते हैं, बच्चों को संख्या इधर उधर नहीं करते हैं, ठीक है। तो आपका यही डेट रहेगा, ठीक है। आपको क्या लगता है इस पर आप अपना विचार रखिएगा, ठीक है। तो सीआरपीएफ से पहले मैंने ये बात बता दिया कि physical 1 मई से 16 मई तक होगा, ठीक है। आपको क्या लगता है ज़रूर बताइएगा। मुझे तो यही लगता है कि physical आपका 1 से 16 मई को होगा। किसका physical कब होगा मैंने ये भी बता दिया, ठीक है।
ठीक है, तो वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो भैया थोड़ा सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मात्र 500 ही सब्सक्राइबर पहुंचे हैं, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, आपको दिख रहा होगा इस चीज़ को, तो कम से कम हज़ार सब्सक्राइबर तो होना चाहिए। ठीक है, अब इससे ज़्यादा कुछ बोलेंगे नहीं हम। ठीक है, धन्यवाद।